कि असलाम अलेकूम दोस्तों कैसे आप सब उम्मीद करता हूं कि सब खैरियास से होगे ठीक टाक होगे फिट फार्ट होगे आज को वीडियो है मेरे फार्म जैसे जे के गोट फार्म का और आज मैं फार्म में कुछ नया किया हूं जैसे कि आप देख सकते हैं मैं दो फंके वज़े से हालत खराब हो रही है तो वहीं जानवरों के भी आलद कराब हो रही है और इसलिए मैंने निन्ड़ने लिया क्या मैं क्यूं ना यह जो हमारा जो गाला है बारा वाई पच्छीस का इसमें हम लोग कम से कम दो फंके तो कैसा भी करके सेट अप करें जैसा कि हम दे कि नान से खाके बैठे क्यूंकि रात भी रात में मच्छरों का भी अटेक बहुत होता था और उसके विए से भी दिक्कत होती थी तो वह हिसाब से हम लोग ने लिए क्या भाई हम लोग दो फंका तो कम से कम फाम में लगाएंगे जिससे इनको रहात मिलें तो दो फैन तो लग गए माशालाओ और उससे दीख भी रहा है कि इनको काफी आराम है और आराम के विए से यह अपने आपको अच्छा मैसूस कर रहा है और फंके के नीचे ही तो मेरे जो टेडी के बच्चे ते दोनों बिग गए माशालाह से लोग है दोनों बंबे में गए दोनों बच्चे और दो बेंटम की भी बात चालो है इंशाल्ला हो भी हो जाएगा एक पकरी तो समझो अभी तत्काल में पुरा मुझ फूल गया एक दो दिन में मैं अगर स की उमर 5-6 मिना है अब देख सकते इसकी कॉलिटी और फूल वाइड आइस में गएगजम फिंग बच्ची है फीमेल है और यह बच्चा है फीमेल बड़े कांका सोजत में यह ठीक है सोजत में यह चोटे बच्चे तिन तिन मेने के माशाला अच्छे बच्चे और यह भी द देख सकते हैं और इसमें भी अगर आपको कुछ पसंद आता है तो बोलते रहना में रखो तो हम उसका भी डट आपको बताते रहेंगे यह देख सकते हैं इधर पर फंका है यह इस वक्त मेरी काली के लिए बहुत रहाद है काली को भी सुकुन मिल गया दीन में गर्मी से र अदनियों का काम करता है थोड़ा सा भी मौका मिले तो काम बजा देता है सीधा गाजर निकालता है और कि का हो जाता शुरूर तो ठीक है आप देखें तो इस तरीके से है अगर किसी को कुछ चाहिए रहेगा तो मुझसे ज़रू कॉंटक करें ओके तो आप लोग अपना ख्याद एक मैं अल्लाहाफिस भाई फिर मिलें अगले वीडियो में